तो दोस्तों, जब कुछ महीने पहले Israel के ऊपर हमास के द्वारा ताबड़तोड़ रॉकेट का हमला किया गया था, तब सबसे ज्यादा चर्चा में Israel के Iron Dome system आया था। दोस्तों, इवन Iron Dome सिस्टमों के बेहतरीन कैपेबिलिटीज के वजह से ही Israel द्वारा अपने बड़े बड़े शहरों को प्रोटेक्ट करना संभव हो पाया। जबकि अब South Korea के तरफ से भी नॉर्थ कोरिया के artillery और मिसाइलों के संभावित हमले को काउंटर करने के लिए एक ऐसा मिसाइल डिफेंस सिस्टम का निर्माण का इरादा बनाया जा रहा है जो Israel के ये Iron Dome सिस्टमों से भी अधिक कैपेबल हो। तो दोस्तों, Iron Dome system असल में एक ऐसा एयर डिफेंस सिस्टम है जिसे बेसिकली दुश्मन के short range ballistic missile, artillery, rocket, unmanned aerial vehicle जैसे हवाई हमलों को रोकने के लिए बनाया गया। और अब South Korea के Defense Ministry के तरफ से भी अपना खुद का ऐसे Iron Dome जैसे सिस्टमों के डेवलपमेंट के लिए ग्रीन सिग्नल दे दिया गया है और जिसके तहत South Korea करीबन 2.56 बिलियन डॉलर खर्चा करेगा। और दोस्तों, ये लागत Israel के Iron Dome के तुलना में काफी अधिक है। Israel द्वारा Iron Dome सिस्टमों को डेवलप करने के लिए चार साल के डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत करीबन 204 मिलियन डॉलर खर्चा किया गया था और इसे 2011 से Israel की तरफ से डिप्लॉय किया गया, जिसके बाद इन मिसाइलों के द्वारा कई हजार दुश्मन के रॉकेटों को भी रोका गया और इसके इस कार्य क्षमता को देखते हुए अमेरिका के तरफ से भी Israel से इन मिसाइलों को परचेज किया गया। इवन प्रोजेक्ट के लागत को लेकर जब सवाल उठाया गया तब South Korea के Defense Acquisition Program Administration के spokesperson colonel Suh Yong-won के तरफ से यह भी जानकारी दिया गया कि इसका कॉस्ट इतना हायर है क्योंकि South Korea के तरफ से जिन सिस्टमों का डेवलपमेंट किया जाएगा वो ज्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी से लैस होगा और South Korea को लॉन्ग रेंज के आर्टिलरियों से प्रोटेक्ट करने के लिए ऐसा आधुनिक सिस्टमों का भी आवश्यकताएं है। उनके बयान के मुताबिक Israel के जो Iron Dome system है इसे दुश्मन के रॉकेट और artillery शेलों को तबाह करने के लिए ही डिजाइन किया गया है और इस वजह से South Korea के द्वारा जिस तरीके के सिस्टमों के डेवलपमेंट का बात कहा जा रहा है वो काफी हद तक Iron Dome के साथ सिमिलर हो सकता है, लेकिन South Korea की आवश्यकता इससे काफी आगे है और नॉर्थ कोरिया के लॉन्ग रेंज के आर्टिलरियों को तबाह करने के लिए South Korea को इससे अधिक टेक्नोलॉजिकल एडवांस सिस्टमों का आवश्यकता होगा। इवन उनके तरफ से यह भी जानकारी दिया गया है कि South Korea इन सिस्टमों के कॉस्ट को मास प्रोडक्शन के साथ साथ और कम किया जा सकेगा। दोस्तों, अगर देखा जाए तो Israel के लिए हमास जितना बड़ा खतरा है उससे कई गुना बड़ा खतरा South Korea के लिए नॉर्थ कोरिया है। इवन हाल ही के कुछ रिपोर्टों में यह भी जानकारी दिया गया है कि नॉर्थ कोरिया के द्वारा South Korea के बॉर्डर के नजदीक बड़े मात्रा में लॉन्ग रेंज आर्टिलरियों का भी तैनाती किया गया है और नॉर्थ कोरिया 240 मिलीमीटर के लॉन्ग रेंज के रॉकेट का भी इस्तेमाल करता है। ऐसे में South Korea को इस तरीके के खतरे को न्यूट्रलाइज करने के लिए Israel से अधिक मात्रा के ताकत का आवश्यकता होगा। जबकि प्रोजेक्ट को लेकर जब खुलासा किया गया तब यह भी जानकारी दिया गया कि South Korea संभावित नेक्स्ट ईयर से ही इन मिसाइलों के डेवलपमेंट का काम करे और साउथ कोरियन फोर्सेस को इन मिसाइलों के डिलीवरी संभावित इस दशक के मध्य तक मिले। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।